हेलो एवरीवन, भाई कितने दिन बचे एग्ज़ाम में, द डे आने वाला है, है ना। तो धड़कनें ऑलरेडी तेज़ हो चुकी हैं। बट सवाल ये उठता है कि मैम किस तरीके से रिवाइज़ किया जाए, क्योंकि हमारा पहला पेपर है law, और अगर ये अच्छा नहीं हुआ तो क्या होगा, आगे सारे पेपर्स का जो कॉन्फिडेंस होता है वो थोड़ा सा शेक कर जाएगा। सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि हम अच्छे से इस पे एफर्ट डालें और इस पेपर को अपना एक एडवांटेज बनाएं, so that it boost our confidence और हमारा मनोबल बढ़ता है और हम आगे के पेपर्स पे अच्छे से दे पाएँ। सो बेसिकली हमारे पास क्या है, लास्ट के चार दिन बचे हुए हैं, last four days are left, that is 7th, 8th, 9th and 10th, right? 11th is the day जब आपको एक्चुअली में एकदम हाथ में क्वेश्चन पेपर होगा और बस कुछ करके दिखाना होगा, है ना। तो उस समय आप पैनिक ना करो, इसलिए it's very important that you must have a solid preparation pre hand. तो किस तरीके की स्ट्रैटेजी रखनी चाहिए आ, वो आज फ़िलहाल मैं आपको गाइड करने के लिए आई हूँ। सबसे पहला दिन ये जो है ना सेवेंथ का, इसमें जो आपका फोर्टी परसेंट कवरेज हो जाता है सेवेंथ जून, इसमें आपको you should begin with company law. उसका सिंपल रीज़न ये है कि कंपनी law एक बहुत ह्यूज कवरेज रखता है in terms of weightage also and in terms of पढ़ाई ऑल्सो, है ना। जैसे इंडस्ट्रियल लॉज है वो छोटा सा पार्ट है, अगर हम कमर्शियल लॉज की बात करें तो शायद कंपनी law से भी बड़ा हो जाता है पढ़ने जाते हैं तो, पर वो ऐसी चीज़ है जो आपने पहले पढ़ी हुई है। तो मेरा पहला सजेशन आपको ये है कि you start with company law, ठीक है। कंपनी law का एंटायर रिविजन करना है। मैम ये रिविजन हम कैसे करेंगे? मैंने अभी अप्रॉक्सीमेटली दस से पंद्रह दिन पहले ही मैराथन डाली है, एकदम latest updated marathon relevant for this particular attempt only, जो अप्रॉक्सीमेटली सेवन आवर्स की है for company law portion. So what you are going to do is you are going to listen to the entire marathon. आप अपने एडजस्ट कर सकते हो स्पीड अपने पेस के हिसाब से। कुछ बच्चों को लगता है कि यार बहुत जल्दी जा रहा है तो थोड़ा सा धीरे कर सकते हैं, कुछ को लगता है कि यार ये तो मेरे को आता है, I can be even faster, तो आप फास्ट कर सकते हो। एक कॉपी पेन ज़रूर लेके बैठना एंड कीप ऑन स्क्रिबलिंग, ठीक है। जो जो जैसे याद आता है कि अगर जैसे मैंने बोला okay now let's we are going to revise the chapter और we are going to revise the section of preference shares कि कैसे प्रेफरेंस शेयर्स इशू होते हैं, तो फटाफट से कौन सा सेक्शन था, क्या क्या पॉइंट्स थे, आपको जो जो याद आ रहा है आप मेरे साथ लिखते जाओ। That is going to help you immensely, trust me. अब एक प्रॉब्लम यहाँ पे और आती है कि मैम आपने जो भी मैराथन्स लिए हुए हैं उसमें आपने अपने चार्ट्स यूज़ किए हैं, right. So if that is possible कि हमें भी वो चार्ट्स मिल जाएं, तो here I make an announcement that my dear students, I am going to give you free access to digital charts. Digital charts का मतलब क्या होता है, you can view them in the app itself. Obviously download करके सर्कुलेट करने के लिए नहीं है, बट आपको हेल्प करने के लिए है। सो टिल योर एग्जाम्स Till exams we have created this free course and we have kept it open. So उसको आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। You can go to our app and you can subscribe to that, right? और आप वहाँ से पूरे आराम से पूरे के पूरे CMA Inter Law के चार्ट्स आप देख सकते हो, उसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। Okay, now coming to eighth June, stay tuned and watch the entire video. यहाँ पे मैं लाइव सेशन का भी आपको डिटेल यहीं पे देने वाली हूँ, ठीक है। एट्थ जून को क्या करने वाले हो आप? कमर्शियल लॉज का रिविजन करने वाले हो। कमर्शियल लॉज क्या होता है ना, थोड़ा ह्यूज हो जाता है। अगर मैं इसकी मैराथन कहूँ तो एट आवर्स का कमर्शियल लॉज की मैराथन है, प्लस जिसमें इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट नहीं है, साढ़े पाँच घंटे अप्रॉक्सीमेटली इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट की मैराथन है। ये दोनों भी मैंने अभी ही डाले हैं, ठीक है। सो ये सारी आपकी मैराथन मैंने अभी अभी अपलोड की हुई है, एकदम लेटेस्ट है, आ, तो इसका फुल बेनिफिट, फुल यूज़ उठाइए, राइट। सो कमर्शियल लॉज में आप क्या कर सकते हो, अगेन इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट वाला जो पोर्शन आपको लगता है कि यार मुझे आता है या मैंने पहले नहीं पढ़ा है, तो प्लीज़ इसकी मैराथन अच्छे से आप देख लेना, तो आपको रिकॉल हो जाएंगे सारे के सारे कंसेप्ट्स अच्छे से विद चार्ट्स, कॉम्प्रिहेंसिव मैनर में आपकी मैराथन है that you are not going to miss on points और you are not even going to waste time. तो ये जितनी भी मैराथन्स हैं ना, एकदम क्रिस्प हैं एंड एक सेकेंड भी आपका वेस्ट नहीं होगा इन मैराथन्स में। ये नहीं कि अच्छा ये भी बोल रहे हैं, अच्छा ऐसे बातचीत कर रहे हैं और क्या हाल चाल है, ये सब कुछ नहीं हो रहा है, ठीक है। Okay, coming to ninth June. Ninth June को क्या करना है, इंडस्ट्रियल लॉज करना है। मैम इंडस्ट्रियल लॉज तो बड़ा छोटा सा है, इनफैक्ट आपकी जो मैराथन भी है वो अप्रॉक्सीमेटली शायद तीन घंटे की है। Yes, that is an advantage भाई। इंडस्ट्रियल लॉज आपका सिर्फ फिफ्टीन परसेंट का ही आता है, बट उसमें क्या है, छोटी छोटी एक्ट्स हैं, इंटरेस्टिंग हैं, कुछ ही चीज़ें हैं जो रिपीटेडली पूछी जाती हैं, तो आप बड़े बड़े आराम से कर सकते हो। इसके बाद क्या करना है, इसके बाद करने हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। मैम कौन से क्वेश्चंस को हम इंपॉर्टेंट मानते हैं? This is the file which I am going to share with you, right? So there will be set of 50, 70, 75 questions, ठीक है, which I will share with you, right? और um, with answers proper एकदम अच्छे से लिखे रहेंगे। So make sure that you are doing all those questions. भाई सारे answers आप लिख नहीं सकते हो, but please don't read the questions कि हाँ पढ़ लिया आंसर पढ़ लिया, क्वेश्चन पढ़ लिया आंसर पढ़ लिया, ऐसा नहीं करना है। हमेशा मैं बोलती हूँ कि रिकॉलिंग किया करो। आपका यार फर्स्ट हाफ में इंडस्ट्रियल लॉस खत्म हो गया, उसके बाद आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रिव्यू करो। मैम अभी एथिक्स जैसा पहाड़ हमारे पास बचा हुआ है, बिकॉज एथिक्स बोरिंग है, वीडियोस भी नहीं लिखते हैं, पंद्रह परसेंट की कवरेज है, तो मैम ये तो बड़ा मतलब इतना स्कोरिंग है फिर भी हम इसको अचीव नहीं कर पा रहे हैं। यहाँ पे ये जो इंस्टीट्यूट ने हमको एक ब्लेसिंग दी है, ये एक्चुअली हमारे लिए अभिशाप बन गया है, तो मैं इसको बनने नहीं दूंगी, आप चिंता नहीं करो, I have a solution for you, ठीक है। बट उसके पहले आपको ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करने होंगे। Now coming to tenth, just before exams, है ना। तो एग्जाम के एक दिन पहले यहाँ पे आप मेरे साथ रहोगे लाइव और हम लोग रिवाइज करेंगे पूरा का पूरा एथिक्स, ठीक है, बिना आपका एक मिनट भी ज़ाया किए हुए, ठीक है। तो आपका एक मिनट भी वेस्ट नहीं होने वाला है and we are going to revise the entire topic of ethics, ठीक है। 15% की ये कवरेज, और अगर आप ऑनेस्टली इसको रिवाइज करोगे और जिस जिस तरीके से मैं बोलूँगी थोड़ा मेरे साथ रिपीट करोगे, प्रॉम्प्ट करोगे, तो बड़े आराम से मक्खन की तरह आपका ये हो जाने वाला है, राइट। सो ये बेसिकली आपके 4 दिन के लिए एक गाइडलाइन है, एक सजेशन है कि इस तरीके से आप प्लीज़ स्टार्ट करो, right. You should not defer it any more. अब आप बच्चों को लगता है कि यार मैम हम तो दोनों ग्रुप दे रहे हैं, फिर भी आप बोल रहे हो 4 दिन इसी में लगा दे, तो भाई आप समझ नहीं रहे हो इंपॉर्टेंस एक पहले पेपर की कितनी ज़्यादा होती है, ठीक है। तो ऑब्वियसली यार इतना समय था ना, अब तक पढ़ना चाहिए था, लास्ट के आपको 3-4 दिन तो देने ही देने पड़ेंगे to the first paper, right. और specially the ones who are going to attempt it for the very first time. जो पहले अटेम्प्ट कर चुके हैं फॉर सम रीज़न नहीं हो पाए उनके लिए तो अलग बात है, जो पहली बार करने वाले हैं उनको अपने मेंटल या दिमाग से भी थोड़ा सा खेलना पड़ेगा, नहीं तो आप यहाँ से अगर टूटोगे ना तो फिर आप टूट जाओगे, ठीक है। तो वो बैलेंस मेंटेन करने करके रखना है। देखो जो हमारे हाथों की लकीरें होती है ना, शायद आपके हाथों की लकीरें आपको मंजिल तक ना पहुँचा पाएँ, पर जो आपका हार्डवर्क होता है वो आपको ज़रूर मंजिल तक पहुँचाता है। तो यहाँ पे हार्डवर्क में कोई भी कमी नहीं आनी चाहिए। आप बिल्कुल सब चीज़ें छोड़ के, सारे डिस्ट्रैक्शंस छोड़ के 10 घंटे 12 घंटे पढ़ो यार, पढ़ो, बिल्कुल इफेक्टिव पढ़ो। ये नहीं कि अगर लग रहा है कि एकदम मन नहीं लग रहा है, go take a walk, come back, 10 minute की वॉक लेके आ जाओ, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। 10 मिनट के लिए गाना सुन लो, 10 मिनट के लिए किसी ऐसे बंदे से फ़ोन पे बात कर लो जो आपको रिलैक्स कर सके, ऐसे नहीं जो दूसरे फ्रेंड को कॉल किया वो पैनिक कर रहा है आपको और, और यार मेरा तो ये नहीं हुआ, अरे पता है पिछली बार तो इतना टफ पेपर आया था। नहीं भैया, ऐसे लोगों से नहीं, मन शांत करने के लिए गए हैं और अशांत होके आ जाएंगे, ठीक है। पर, पर इफेक्टिव तरीके से आराम से 10 से 12 घंटे एक दिन में डिवोट करने हैं। And trust me, you can do this, right. कितनी भी नर्वसनेस हो, कितनी भी एंजाइटी हो, कितना भी डर लग रहा हो, you will be able to do it, ठीक है। अब ये जो समय है ना, अगर ये हाथ से निकल गया तो फिर पछतावा ही हाथ आएगा और कुछ नहीं आएगा। तो इसको निकलने बिल्कुल भी नहीं देना है। Subscribe to the channel immediately and press the bell icon, ताकि ये जो एथिक्स का हमारा लाइव रिविजन ज़बरदस्त होने वाला है इसके लिए आप नोटिफाइड रहो। एंड, um, इसको ना लाइव ही अटेंड करना, बिकॉज वैसे भी अगले दिन एग्जाम है and it's going to stay live only. मतलब, uh, वेरी इंपॉर्टेंट कि आप मेरे साथ रिवाइज करिए। Trust me, I won't, uh, let you waste your time, ठीक है। और, uh, भाई टारगेट तो हमारा यही है कि हम 70 प्लस कम से कम लेके आएंगे इन law. और मैं आपको एक बात बता दूं, फाइनल्स में ये टारगेट अचीव करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, बट इंटर में कितने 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 बच्चे हैं जो यार 80 प्लस लेके आ जाते हैं। तो आपका क्या टारगेट है, आप मुझे ये बताओ कमेंट्स में। 70 प्लस है, 80 प्लस है, 60 प्लस है, या बस पास हो जाए मैम किसी तरीके से, ऐसे ही सोच रहे हो, है ना। तो Hope you all will find the strategy helpful और उसको आप फॉलो करोगे, ठीक है। ऑल द रिसोर्सेज, मतलब जितने भी फ्री रिसोर्सेज जिनकी भी मैंने बात की, सारे के वीडियोस आपको लिंक उसकी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, so you can go for that, right. Free charts आपके लिए ओपन करा दिए गए हैं, you can go for that, right. और आप अच्छे से बेहतरीन मैनर में इसका रिविजन करो and I will see you all live on tenth for revising entire ethics. तो बाकी पोर्शन आप कर लो, क्योंकि उसके लिए मैंने आपको रिसोर्सेज ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिए हैं। एथिक्स का रिविजन वीडियो मैंने अपलोड नहीं किया है, तो एथिक्स मैं आपके साथ लाइव रिवाइज करा दूंगी, right. And of course in between please keep yourself subscribe to the channel, ताकि आपको जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वाली फाइल है वो भी बड़े आराम से मिल जाए। Thank you and wish you all the very best.